हेलो एवरीवन, मेरी आवाज आ रही है क्या? जरा एक बार बता दो मुझे। जितेंद्र जुड़े हैं हमारे साथ में, व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन हमारे साथ में जुड़े हैं, रशिया रशिया के राष्ट्रपति कह लीजिए इनको, और ये यूक्रेन पर आजकल युद्ध कर रखे हैं। आ, सुमी जुड़ी हैं, जितेंद्र जुड़े हैं, डीजे जुड़े हैं, आशीष जुड़े हैं। सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को गुड इवनिंग। तो आज जो हम पेपर करने वाले हैं वह है S S C C H S L का चार अगस्त का पेपर। गाइस, जब मैं सी एच एस एल की बात करता हूं तो आपको बिल्कुल भी डिफरेंशिएट नहीं करना है सी जी एल और सी एच एस एल में, क्योंकि लगभग लगभग पेपर सेम ही होते हैं। ठीक है भाई, चलो तो स्टार्ट करें क्लास को। ये ट्रायल व्रायल आने लगता है तुरंत के तुरंत। क्या हुआ, नेट नहीं चल रहा है? हाँ चल रहा है, ठीक चल रहा है, सब बढ़िया है। और तुम लोग बातें बातें बहुत करने लगे हो आजकल, मैं देखता हूँ बातों के आजकल तुम लोग बहुत बतासे फोड़ते हो। हम्म चलो, आरोही गुड इवनिंग, कैसी हो? Akhilesh Kumar good evening, king Kaiser good evening, Jitendra Pandey good evening. कहाँ बुलडोजर लेके जा रहे हो हैं? आ, सभी लोगों गुड इवनिंग, सभी लोगों को नमस्कार। तो चलो भाई क्लास की शुरुआत करते हैं। सर जी नमस्ते, I am Mahesh Yadav. Hello Mahesh, कैसे हो? Shri Krishna study number one, okay. तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग जो चीज पढ़ेंगे वो कौन सा है, चार अगस्त का शिफ्ट, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर है। तो दो शिफ्ट के पेपर मैंने कवर किए हैं, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट के। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं भाई, तो याद रखेंगे इनकी संख्या है थर्टी थ्री और इसमें सही जो आपको करने हैं वो है ट्वेंटी फाइव। ये आपका टारगेट है। सर आप तो बस कराओ सर जी, कोई भी पेपर हो। अच्छा चलो ठीक है, देखते हैं तुम कितना सही करते हो। हेलो सत्यनारायण भाई, कैसे हो, how are you? तो सब लोग मुझे लगता है जुड़ चुके हैं अब। चलिए कहानी की शुरुआत करते हैं भाई, ठीक है। आवाज साफ सुथरी है, कोई इको वीको तो नहीं हो रहा है? अमित कुमार ओके। चलो भाई क्वेश्चन, जो भी बच्चे मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं वो ये टेलीग्राम का लिंक है, आप योगेंद्र सिंह अनअकैडमी डालोगे आपको टेलीग्राम चैनल मेरा मिल जाएगा, ठीक है। चलो, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? एक मिनट रुकना दोस्तों।
क्या आंसर बनेगा भाई? शुरू कीजिए। शुरू तो हो गया भाई, आंसर तो दो तुम लोग, कहानी तो शुरू कब से हो गई है। अमीर खुसरो, फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक या फिर Mohammad bin Tughlaq. The right answer is Mohammad bin Tughlaq. पागल तानाशाह कहते थे। इब्न बतूता ने एक किताब भी लिखी है, इस किताब का नाम क्या है? रहला ए हिंद। किताब का नाम क्या है? रहला ए हिंद। ठीक है भाई, याद रखेंगे। सबसे ज्यादा शहरों का निर्माण फिरोज शाह तुगलक, नहरों का निर्माण फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, दवाखाना दवाखाने का निर्माण फिरोज शाह तुगलक। तो बहुत सारी चीजों का निर्माण इसने कराया था। मोहम्मद बिन तुगलक की अगर हम बात करें एम बी टी, तो इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि राजधानी को परिवर्तित किया था इसने, तो आधे लोग जाते हुए मर गए थे, आधे लोग आते हुए मर गए थे। सिक्के चलाए थे इसने, सिक्के कहते हैं चमड़े के सिक्के। ऐसे में क्या हो गया, सभी जगह अलग लोग अपने अपने सिक्के बनाना शुरू कर दिए, तो ये भी फेल हो गया। अमीर खुसरो से क्वेश्चन बनता है कि तोता ए हिंद किसे कहा जाता है, तो अमीर खुसरो कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? तोता ए हिंद। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, पिछले ओलंपिक तक भारत ने किस खेल में सबसे ज्यादा पदक जीते हैं? पिछले ओलंपिक तक भारत ने किस खेल में सबसे ज्यादा पदक जीते हैं? ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। ठीक है भाई मेरे, बिल्कुल भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। पिछले ओलंपिक तक भारत ने सबसे ज्यादा, सर जी आज भारत ने पाकिस्तान में गलती से एक मिसाइल छोड़ दी। <laughs> हो जाती गलती, ऐसी गलती होती रहनी चाहिए <laughs> है ना। Hockey is the right answer. कितने पदक जीते हैं टोटल? टोटल कितने? आठ मेडल जीते हैं। बिल्कुल सही है बरखा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बरखा भी बहुत बढ़िया जा रही है आज। आठ मेडल जीते हैं भारत ने सबसे पहले। और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत ने सबसे पहले किस ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, तो उन्नीस सौ के ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि भारत ने भारत से सबसे पहले व्यक्तिगत ओलंपिक किसने जीता है, तो ये भी याद रखना है, इसका नाम, इनका नाम है के डी जाधव। क्या नाम है? के डी जाधव। फिर क्वेश्चन बनता है भारत की पहली महिला जिन्होंने सबसे पहले ओलंपिक मेडल जीता, उनका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी। क्या नाम है? कर्णम मल्लेश्वरी।
ठीक है भाई। फिर क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे पहले गोल्ड मेडल जीतने वाले व्यक्ति, व्यक्तिगत गोल्ड मेडल, तो इनका नाम क्या था? अभिनव बिंद्रा। क्या नाम है? अभिनव बिंद्रा। अभी अभिनव बिंद्रा की किताब है, उसका नाम आपको बताना है कि कौन सी ऑटोबायोग्राफी है जिसका अभिनव बिंद्रा की, कमेंट करें फटाफट। Autobiography written by Abhinav Bindra, ठीक है। और क्वेश्चन सबसे ज्यादा मेडल जीतने वाले व्यक्ति का नाम तो माइकल फेल्प्स कहते हैं, इन्हें बाल्टीमोर बुलेट उपनाम भी इनका है, ठीक है। अब जरा मुझे ये बता दो कि अभिनव बिंद्रा के द्वारा लिखी गई किताब कौन सी है, ऑटोबायोग्राफी ऑफ अभिनव बिंद्रा, ठीक है। हॉकी के जादूगर ध्यानचंद को कहते थे, उन्हीं की याद में हम हर साल खेल दिवस मनाते हैं। अब कब मनाते हैं ये मुझे कमेंट करिए, ठीक है। आगे चलो, तब तक तुम लोग आंसर दो। Next question, who is the, वर्तमान में दो हज़ार बीस तक का है ये क्वेश्चन कि दो हज़ार बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक एच डी एफ सी bank के सी ई ओ कौन थे? अमिताभ चौधरी, शशिधर जगदीशन, के सी चक्रवर्ती या फिर दिनेश खारा, दिनेश कुमार खारा। देखो दोस्तों दिनेश कुमार खारा तो तुमको पता ही है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्या है ये, एम डी और चेयरमैन है। A shot at history, very good, बहुत बढ़िया। व्लादिमीर पुतिन ने सही आंसर दिया है और सत्यनारायण रंजन ने आंसर सही दिया, बिल्कुल सही आंसर दिया भाई लड़के ने, है ना। क्या आंसर हो जाएगा इसका आंसर? इनकी किताब है a shot at history, a shot at history, ये किताब लिखी है अभिनव बिंद्रा की ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं यहां पे एच डी एफ सी bank के सी ई ओ कौन है, तो Shashidhar Jagdishan is the right answer, यही है किसके, इसके सी ई ओ। अब अलग अलग बैंकों के सी ई ओ आपसे पूछे जा सकते हैं, तो एक्सिस बैंक के सी ई ओ का नाम है अमिताभ चौधरी, जो कि ऑप्शन में भी था। बंधन बैंक के सी ई ओ कौन है? Chandrashekhar Ghosh. Catholic Syrian bank ये पूछा नहीं जाएगा, इसे हटा दो, बल्कि जरूरत नहीं है पढ़ने की। सिटी यूनियन बैंक N के नामकोड़ी, डी सी बी ये भी नहीं पूछा जाएगा। Federal bank Shyam Srinivasan, H D F C bank पूछा जा सकता है, आई सी आई सी आई बैंक पूछा जा सकता है, और ऊपर की दो बैंक है, बाकी बैंक इसमें है नहीं, बाकी मैं ला दूंगा भी और पी डी एफ में डाल दूंगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा? Mastermind book by the Vishwanath Anand, ये आशीष है लगता, ये आशीष ही लग रहा है जो इस तरीके से नाम बदल के व्लादिमीर पुतिन करके आया है। Good performance. <laughs> आर्टिकल पचहत्तर गलत, तुमने ध्यान से देखा नहीं है। मंत्री परिषद है आर्टिकल पचहत्तर में। वो कह रहा है कि किस अनुच्छेद के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, आर्टिकल चौहत्तर A. This is the right answer. अब आर्टिकल चौहत्तर ए के दो प्रतिबंध है, दोनों ध्यान से देखना। राष्ट्रपति की सहायता देने के लिए मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। राष्ट्रपति अपने को प्रयोग करने के लिए ऐसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा। ये सही है आर्टिकल पचहत्तर, ये तो मंत्री परिषद का गठन है चौहत्तर ए में। The right answer will be seventy five ही होगा इसका, ठीक है, सही दे रहा हूं आप लोग आंसर, सेवेंटी फाइव ए ही होगा, है ना। ये आंसर सही नहीं, ये गलत है, आर्टिकल पचहत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन गलत है। हरित पथ ऐप लॉन्च किसने किया था? मिनिस्टर ऑफ काउंसिल चौहत्तर में, ठीक है। हरित पथ ऐप लॉन्च किसने किया था? तो हरित का मतलब कितना हो गया ग्रीन, ग्रीन पाथ का मतलब कितना हो गया रोड। अब सोचो कि रोड इसमें से कौन है, रोड मंत्री कौन है? तो हमारे जो गृह मंत्री है वो अमित शाह है, Rajiv Kumar, Nitin Gadkari, Amitabh Kant. Amitabh Kant is the C E O of NITI Aayog, NITI Aayog. Rajiv Kumar क्या है, वाइस प्रेसिडेंट है। Nitin Gadkari, this is the right answer. C answer सही हो जाएगा। डीजे कहना है कि सर अब आपके मेरे पास आपके पढ़ा हुए तीन हजार क्वेश्चन कलेक्शन हो गया, उससे ज्यादा नहीं आता है, इससे ज्यादा डिटेल्ड में नहीं पूछा जाएगा, टेंशन ना लो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस का विश्व स्नूकर चैंपियनशिप पुरस्कार किसने जीता है? वैसे तो इसमें देश का नाम पूछा गया था और क्वेश्चन में क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज है, जो सी एच एस एल में एक्चुअल पेपर था उसमें देश का नाम पूछा गया था, लेकिन चलो आपको ये भी पूछ लिया जाए कि भैया किसने जीता था, उनका नाम क्या था, मार्गी मार्क सेल्वी, फिर रोनी एसोलिवान, क्वेरिन विल्सन या फिर एंथोनी मैकगिल। क्वेश्चन उनतीस अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं, ठीक है भाई, ये आंसर आ रहा है सिक्स का, व्लादिमीर पुतिन भी आंसर ए दे रहे हैं। सपेंद्र नायक हो चुका है वो। Mark Selby from the U K, बिल्कुल सही है, Mark Selby is the right answer, United Kingdom के हैं ये, इनको ही मिला था, ये आप देख सकते हैं, ये ही is Mark Selby, U K से बिलोंग करते हैं, ठीक है भाई, और यही जो है दो हज़ार इक्कीस में वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन बने हैं, ठीक। आगे चलो क्वेश्चन नंबर सात, लोकसभा की सबसे युवा स्पीकर कौन थे? इनकी मृत्यु हो गई, मतलब थे। Who was the youngest speaker of Lok Sabha? इन्हें कहा जाता है फर्स्ट दलित स्पीकर भी बोला जाता है। पहले दलित स्पीकर और यंगेस्ट स्पीकर दोनों एक ही बात है। अनंत अनंत शयम अयंगर, जीवी मालवांकर, जीएम बालयोगी और कृष्ण मूर्ति राव। दोस्तों जीवी मालवांकर पहले लोकसभा स्पीकर थे, लेकिन उसने पहले लोकसभा स्पीकर नहीं पूछा है, तो ये ऑप्शन वैसे ही अलग हो जाता है। The right answer will be G M C Balayogi. G M C Balayogi Lok Sabha के सबसे युवा स्पीकर थे। The first Dalit speaker of Lok Sabha Ghanti Mohan Chandra Balayogi pass हुए। ठीक है भाई, आगे चलो। क्वेश्चन नंबर आठ, which of the following river originate from the state of Rajasthan? निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान राज्य से निकलती है? कौन सी नदी राजस्थान राज्य से निकलती है? ओरिजिनेट फ्रॉम the Rajasthan. कौन सी नदी है भाई? नर्मदा है, बानस है, माही है या फिर चंबल है? ये चंबल हो जाएगा। तो अगर हम देखें तो राजस्थान से निकलने वाली नदी का नाम क्या है? बानस। बानस बराच, देखो बारेक बानस आगे जाएगी तो बराच मिलेगी, फिर बराच आगे जाएगी तो चंबल में मिलेगी, तो चंबल की सहायक नदी है बानस। और चंबल किसकी सहायक नदी है? तो याद रखेंगे यमुना की सहायक नदी है। फिर यमुना किसकी सहायक नदी हो जाती है? गंगा की हो जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बानस। अब राजस्थान में और कौन कौन सी नदियां हैं जो बहती हैं जिन्हें आपको ध्यान में रखना है? तो लूनी, साबरमती और माही, ये तीन नदियां, साबरमती राजस्थान और गुजरात में भी जाती है। फिर बानस, चंबल और बाणगंगा। फिर इसके अलावा आप देखोगे तो ये क्या है? इनलैंड ड्रेनेज है, मतलब बीच बीच में नदियों को मिलाने वाले ड्रेनेज सिस्टम है, जिनकी को, कोई क्वेश्चन इनसे नहीं बनेगा। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन, मिर्जाई और बांदी are the popular in region. ये क्या है? एक ड्रेस के टाइप है, ठीक है। ये क्या है? एक ड्रेस के टाइप है, मिर्जाई और बंदी। तो बंदी क्या होता है? जैसे हम लोग कहते नहीं है, अगर आप देखोगे तो कुर्ता पजामा ऊपर सदरी पहनते हैं, बस ऐसे ही होता है बंदी। तो बंदी क्या होती है? ये दो तरीके की होती है, एक तो व्हाइट होता है और ब्लैक होता है, टाइप ऑफ जैकेट्स होती है, तो आप इन्हें सदरी कह लीजिए। तो आप देखोगे गांव वगैरह में जाओ ना कुछ एरिया में, तो वहां पे लोग कुर्ता पजामा ऊपर से सदरी पहनते हैं ब्लैक कलर की, उसी को बंदई कहते हैं। तो वो कह रहे हैं किस रीजन में पहना जाता है? लद्दाख कश्मीर में पहना नहीं जाएगा सदरी, वहां पे तो लोग बहुत ही थोड़ा वैसा कपड़ा पहनते हैं। बुंदेलखंड है, वेस्टर्न घाट है, नॉर्थ ईस्ट है, तो राइट आंसर is Bundelkhand और मालवा। तो बुंदेलखंड और मालवा के क्षेत्र में आप देखोगे तो किसानों को अक्सर आप कुर्ता पजामा और सदरी पहने हुए देखोगे, उसी को कहते हैं मिर्जाई और बांदी। अब यहां पे देखिए भाई साहब को, दादाजी हैं, एम डी एच वाले दादाजी, बढ़िया सदरी पहनी है इन्होंने, व्हाइट कलर का कुर्ता पहना हुआ है, दांतों में रजनीगंधा <laughs> गुटखा खाए हुए, लेकिन बढ़िया लग रहा है, प्यारे लग रहे हैं, हंसते मुस्कुराते हुए। तो ये जो है इसी को हम कहते हैं बंदी, समझ गए। तो ये मालवा और बुंदेलखंड के क्षेत्र में, मतलब आप ये कह सकते हो बुंदेलखंड मतलब उत्तर प्रदेश और मालवा का मतलब मध्य प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में इस तरीके की ड्रेसेस पहनी जाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस, what do you call a point on the orbit of moon और satellite which is nearest to earth. देखो ये पृथ्वी है, ये अर्थ है, और चंद्रमा इस तरीके से चक्कर लगा, चंद्रमा जो है इस तरीके से चक्कर लगा रहा है। अब यहां पर देखोगे तो मान लीजिए चंद्रमा की पोजीशन एक बार यहां पे है और मान लीजिए चंद्रमा की पोजीशन एक बार यहां पे। तो अगर मैं आप देखूं तो अर्थ से ये वाली दूरी और अर्थ से ये वाली दूरी, इन दूरियों के बीच में थोड़ा सा अंतर है। दिख रहा है आपको? ये दूरी पास में है, ये दूरी दूर में है। तो कह रहे जो पास वाली दूरी है ना उसे क्या कहते हैं? बोलो क्लियर, समझ में आ गई बात? इसे क्या कहते हैं? पेरिजी कहते हैं, एक्लिप्स कहते हैं, एप्सिस कहते हैं या अपोजी कहते हैं? बताइए। हिंदी भी पढ़ लोगे ना तब भी आंसर मिल जाएगा तुमको। हिंदी पढ़ लो, हिंदी ध्यान से पढ़ो हिंदी। अमन कुमार ने सही आंसर दिया है, सुमी ने दिया है, जितेंद्र ने दिया है, बरखा ने दिया है, व्लादिमीर पुतिन ने दिया है, एम एस स्टेटस ने दिया है, पत्तन पीकू ने दिया है। The right answer is perigee, A will be the right answer. अब ये पेरिजी क्या होती है? इसकी वैल्यू होती है तीन लाख तिरसठ हजार तीन सौ किलोमीटर, और जो अपोजी होती है मतलब उसकी दूरी ज्यादा है, वो चालीस हजार क्या हो जाएगा चार लाख पांच हजार पांच सौ किलोमीटर। तो इन दोनों ये जो दूरियां हैं इन्हीं को हम पेरिजी और अपोजी कहते हैं। ठीक है भाई, आगे चलें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व में विश्व में विश्व में खारे पानी की झील, खारे पानी की झील, तो याद रखेंगे दोस्तों। फिर पूछा जाए विश्व में ताजे पानी की झील, विश्व में ताजे पानी की झील। फिर पूछा जाए विश्व में सबसे बड़ी झील, विश्व में सबसे बड़ी झील।
तो खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी होगी? सांभर झील हो गई। कहां पे है? राजस्थान में है। तो सांभर झील कहां पे है? राजस्थान में है। और राजस्थान में कौन कौन सी झील है? जायसमंद झील है, ये भी कहां पे? राजस्थान में ही है। राजसमंद झील है, राजस्थान में ही है। चिल्का झील कहां पे? उड़ीसा में हो जाएगा, ये तो भारत की सबसे बड़ी झील हो गई है। ठीक, अब विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है मृत सागर, इसे कहते हैं डेड सी, मृत सागर या कहें तो डेड सी। अगर आपसे पूछा जाए ताजे पानी की तो सुपीरियर झील, सुपीरियर झील। और अगर पूछा जाए सबसे बड़ी झील कौन सी है तो कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर। ठीक है, समझ गए? आगे चलें, अगला question, which of the following type of rock are formed by the lithification? This is very very important. कैसे बनाए? This is very very important question. Lithification प्रक्रिया के द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार की चट्टान बनती है? तलछटी चट्टानें, मेटामॉर्फिक चट्टानें, आग्नेय चट्टानें या प्राथमिक चट्टानें। मैं आपको बताता हूं कैसी चट्टानें बनती है। क्या होता है, जैसे बड़ा सा पत्थर टूटता है तो पहले पत्थर दूर दूर होते हैं, फिर समय के साथ साथ में जब हवा होती है, पानी होती है तो पत्थर पास आ जाते हैं। फिर क्या होता है, उनके बीच में थोड़ी सी रेत आती है और वो पत्थरों को जोड़ती जाती है। फिर धीरे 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 हजारों सालों के बाद वो पत्थर एक एक पत्थर में कन्वर्ट हो जाता है जो पहले अलग अलग थे। इस तरीके के जो पत्थर हैं, इस तरीके के जो प्रोसेस है, इसे कहते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। तो जो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं वो लिथिफिकेशन के द्वारा क्या होते हैं, बनाए जाते हैं। कैसा होता है, तो पहले क्या है, अलग अलग पत्थर होंगे, वो इस तरीके से सेटल हो जाते हैं। फिर ये पत्थर क्या होते हैं, धीरे धीरे करके पास पास आते जाते हैं, कॉम्पैक्ट हो जाते होते जाते हैं। और फिर क्या होता है कि बीच में इनमें सीमेंट भर जाता है, है ना, पानी के द्वारा, ग्रेन्स के द्वारा, डिपॉजिट के द्वारा, और ये प्रॉपरली क्या हो जाते हैं, आपस में अटैच होता है, जुड़ जाते हैं। इस तरीके की रॉक्स को हम क्या कहते हैं, लिथिफिकेशन रॉक्स कहते हैं और सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं, जो कि लिथिफिकेशन प्रक्रिया के द्वारा बनाई जाती है। इसी तरीके से आपसे पूछा जाए कि इग्निशियस रॉक कैसे बनती है, तो दोस्तों याद रखेंगे आग्नेय चट्टानें लावा के द्वारा लाए गए लावा, मतलब बेलकनों के लावा से बनती हैं। तो आग्नेय जितनी भी चट्टान है वो बेलकनों के लावा के ठंडे होने से बनती है, ये भी आपको याद रखना है। मेटामॉर्फिक या फिर कायांतरित चट्टानें क्या होती हैं, बहुत समय तक जो है कोई भी केमिकल्स, जो कैल्शियम है या बाकी जो चीजें हैं, वो एक समय के बाद में अपनी जो संरचना है वो बदल देते हैं और एक चट्टान के रूप में बदल जाते हैं, इसे कहते हैं मेटामॉर्फिक। ठीक है, Which of the following is not a use of washing soda? निम्नलिखित में से कौन सा वॉशिंग सोडा का उपयोग नहीं है? तो दोस्तों पहली चीज तो ये समझने की है कि वॉशिंग सोडा का उपयोग क्या है। ये कौन बच्चा है? F S U D U D U क्या लिख रहा है भाई तू? दूसरे दूसरे देश का तो नहीं है। वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? N A two C O three dot ten H two, ये फॉर्मूला होता है, ठीक। It can be used as a cleaning agent, बिल्कुल सही है। It is used in a glass soap and paper industry, बिल्कुल सही है। It is used to making the drinking water free from germs, ये नहीं सही है। It is used for remaining removing the permanent hardness of water, बिल्कुल सही है। तीसरा आंसर सही है। ग्यारह नंबर में डाउट है, क्या डाउट है ग्यारह नंबर में बताओ भाई। बारह ग्यारह, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सही तो है, खारे पानी की झील यही तो है। क्या डाउट है यार, बड़ा कोई डाउट होता समझ में भी आता। जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? What is the chemical formula of gypsum? दोस्तों पी ओ पी का नहीं पूछा गया है, पी ओ पी का फॉर्मूला अलग होता है, जिप्सम का फॉर्मूला अलग होता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है पानी का। सुधांकर आंसर दे रहे हैं। वर्का कह रही सर जी क्वेश्चन नंबर चौदह में चिल्का होगा। बेटा खारे पानी की झील पूछा गया है।
देखो भाई बस समझना, इसमें बहुत सारे बच्चों को थोड़ा सा मैं अभी बता देता हूं उसका, इसका क्या आंसर हो जाएगा, C A S O four dot half S two, और इसका आंसर होता है C A S O four dot two S two, ये आंसर हो जाएगा। अब जरा इसको वापस लेते हैं, एक क्वेश्चन इनमें कहा कि ग्यारहवां क्वेश्चन देखो, जो चिल्का झील है ना, ये भी खारे पानी की झील है, ठीक है, ये भी खारे पानी की झील है, और जो सांभर झील है ये भी खारे पानी की झील है। अगर क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाए खारे पानी की झील सबसे बड़ी, मतलब उसमें खारा पानी पहले नंबर पे है, वो कौन सी है, तो आंसर सांभर ही होगा। लेकिन आपसे ये पूछा जाए कि खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील, तटीय झील अगर पूछा जाए तो आंसर चिल्का होगा। तो चिल्का के बारे में आपको याद रखना है कि जब क्वेश्चन पूछा जाए तटीय, मतलब तट के किनारे की झील, तो चिल्का होगा। खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील तो चिल्का होगा। और अगर क्वेश्चन पूछा जाए खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो फिर सांभर होगा, ठीक है, या सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांभर ही होगा, ठीक है, या सबसे ज्यादा खारे पानी की झील तब भी सांभर ही होगा, ठीक है भाई, समझ में आ गया? हाँ बरखा, मैं तुम्हें वही बता रहा हूं। चलो अगर फिर भी तुम्हें कंफ्यूजन होगा तो फिर मैं फिर से डिस्कस कर दूंगा इधर झीलों के बारे में, क्योंकि जो मैं आपको बता रहा हूं ये यूपी पीसीएस दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है, ये सेम टू सेम वहां पे उसने सांभर झील को ही सही माना है, ठीक है। कंप्यूटर में विंडो मिनिमाइज करने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है, बताइए आंसर। कंप्यूटर में विंडो मिनिमाइज करने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? Windows key plus up arrow, Windows key plus down arrow, Windows key plus left arrow, Windows key plus right arrow, right Windows key plus down arrow, और विंडोज की प्लस अप करेंगे तो मैक्सिमाइज हो जाएगा। Convention on the prohibition of use of nuclear weapons and reducing the nuclear danger under the nuclear weapon cluster were to resolution sponsored by India that is adopted in twenty twenty.
चलिए बताइए आंसर क्या बनेगा। एक मिनट रुकना यार मेरा। ओके ठीक है, the right answer is U N General Assembly, इन्हीं ने अडॉप्ट किया था। सिंपल सी बात है। देखो लॉजिक ऐसे समझो कि जब हम बात कर रहे हैं परमाणु हथियारों के समूह के तहत परमाणु खतरे को कम करने के लिए, तो ये काम वर्ल्ड बैंक तो करेगा नहीं, ये तो बैंकिंग सिस्टम से जुड़ा हुआ है। ये काम लेबर ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं करेगा, हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी करेगा। एक ही ऐसी असेंबली है जो परमाणु हथियारों की बात कर सकता है, और वो क्या है, यूएन जनरल असेंबली। ठीक है, तो इस तरीके से आप लगा सकते थे इसमें दिमाग। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत में राष्ट्रमंडल खेल कब आयोजित हुआ था? सबसे पहले भारत में राष्ट्रमंडल खेल लास्ट बार जब आयोजित हुए उनकी बात कर रहा है, पहली बार आयोजित नहीं कर रहा है। तो वो कह रहा है कि भारत में अंतिम बार राष्ट्रमंडल खेल कब आयोजित हुए थे? पहला क्वेश्चन दो हज़ार पांच में, दो हज़ार आठ में, दो हज़ार दस में या फिर दो हज़ार बारह में। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि पहले एशियन गेम्स, पहले एशियाई खेल, तो ये भी आपको याद रखना है कि जो पहले एशियाई खेल है वो भारत से ही शुरू हुए थे, नाइनटीन फिफ्टी वन में दिल्ली में शुरू हुए थे। और इसका जो मोटो है ना, एशियाई खेलों खेलों का जो मोटो है उसको है एवर ऑनवर्ड्स, वो जवाहरलाल नेहरू की स्पीच से लिया गया था। पहला जो राष्ट्रमंडल खेल था ये उन्नीस सौ तीस में शुरू हुआ था। अब राष्ट्रमंडल खेल का मतलब यहां पर यह है कि जो भी राष्ट्रमंडल देश हैं वो कभी यू के की कॉलोनी रहे हैं, है ना, तो उनको उनको उन देशों को मिलाकर राष्ट्रमंडल कहा जाता है और भारत भी उसका एक हिस्सा है। दो हज़ार दस में राष्ट्रमंडल खेल हुए थे दिल्ली में। कहां पर हुए थे? दिल्ली में। सो आंसर जो होगा हमारा वो कौन सा होगा? सी। क्वेश्चन नंबर अठारह, Corel Draw is an example of, Corel Draw किसका एग्जाम्पल है? चलिए भाई आगे बताइए।
इसमें लॉजिक भी नहीं लगाओ, सीधे सीधे देखो कोरल ड्रा क्या है। कोरल ड्रा एक तरीके का सॉफ्टवेयर होता है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी पिक्चर एडिट करते हैं, पब्लिकेशंस करते हैं, कोई फोटो बनानी है तो कोरल ड्रॉ का उपयोग करेंगे, कोई ना फ्रंट पेज बनाना है तो कोरल ड्रॉ का उपयोग करेंगे। तो कोरल ड्रॉ मुख्य रूप से किसके लिए उपयोग किया जाता है कि जो कोई फोटो है, वीडियो है, एडिटिंग के लिए मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है, यह कोरल ड्रॉ। आगे चलें क्वेश्चन नंबर उन्नीस, Down syndrome which causes learning difficulties and physical health development delays and disability is a, एक बीमारी है जिसका नाम है डाउन सिंड्रोम। तो ये डाउन सिंड्रोम बीमारी किस प्रकार की बीमारी है? ठीक है, जो सीखने की कठिनाई और शारीरिक स्वास्थ्य विकास में देरी और विकलांगता का कारण बनता है, अनुवांशिक रोग, विषाणु, जीवाणु या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर बनेगा भाई? क्या हो जाएगा? Genetic, genetic diseases, A will be the right answer. ठीक, तो जेनेटिक डिसीजेस ही बीमारी है। और और कौन कौन सी बीमारियां अनुवांशिक हैं तो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। एक आपको बीमारी याद रखनी है, इसका नाम है हीमोफीलिया। क्या नाम है? हीमोफीलिया। ये भी एक जेनेटिक डिसीज होती है। और कौन सी बीमारी बताएं तो आपको एक और बीमारी याद रखनी है, कलर ब्लाइंडनेस। क्या है? कलर ब्लाइंडनेस, बड़ आंध्रता। ठीक है, किस खोज हेतु जे ऑल्टर, माइकल हॉफ्टन और चार्ल्स एम राइस को संयुक्त रूप से चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बीस दिया गया? हेपेटाइटिस बी बीमारी के लिए, सी बीमारी के लिए, चेचक के लिए या फिर मलेरिया के लिए?
व्लादिमीर पुतिन कह रहे हैं कि सर आज रीजनिंग की क्लास में एक आईडी से तहलका मचा दिया। <laughs> तो अलग अलग जाके यही करते रहते हो, हैं? हिंदी में लिखा करो सर जी। ठीक है भैया, हिंदी में लिख देंगे। The right answer is hepatitis C. तो दो हज़ार बीस का नोबेल प्राइज फिजियोलॉजी और मेडिसिन में अवार्ड किया गया discovery of hepatitis C virus. Which of the following waterfall is located in Jharkhand? कौन सा इसमें वाटरफॉल झारखंड में स्थित है? वो सर जी बोल रहे हैं कि तुम कौन हो, अपना नाम बताओ। जोग जलप्रपात, इसे गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं, शरावती नदी पर है। दूध सागर जलप्रपात कहां पर है? गोवा में है, ठीक है। चूलिया जलप्रपात कहां पर? राजस्थान में। एक ही बचा हुंडरू जलप्रपात। तो एलिमिनेट कर लोगे तब भी आंसर बन जाएगा तुम्हारा, बस आना चाहिए कि हमें एलिमिनेट करना कैसे है, ठीक है ना। आपको पता होना चाहिए कि एलिमिनेट करना कैसे है। एक है दूध सागर हो गया, एक है धुआंधार जलप्रपात, कहां पर है ये जरा बताओ। एक है धुआंधार, धुआंधार जलप्रपात।
राधे राधे दुर्गा। धुआंधार मध्य प्रदेश में है, जबलपुर में। क्वेश्चन नंबर बाईस, when was the Federation of India Chambers of Commerce and Industry FICCI established in India? वो कह रहे हैं कि भारत में Federation of Indian Chambers of Commerce FICCI की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ सत्ताईस में या फिर उन्नीस सौ उनतालीस में? हेलो साजन। हाँ मिस यूनिवर्स तुम्हारे कमेंट आ रहे हैं। उन्नीस सौ सत्ताईस the right answer. अब देखो हम फिक्की की बात करें तो क्या क्या चीजें आपको याद होनी चाहिए, क्या क्या चीजें तुमको पता होनी चाहिए। एक मिनट, ये देखो, वर्तमान में जिसके प्रेसिडेंट है उनका नाम है हर्षवर्धन न्योतिया। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई है। सेक्रेटरी जनरल दिलीप चनॉय हैं, ठीक है भाई, याद रखेंगे। उसके जो फाउंडर हैं वो जरूर आप देखिए। इसके फाउंडर तीन बड़े बड़े फाउंडर जिनका नाम है घनश्याम दास बिरला, पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास। ये वही लोग हैं जो बॉम्बे प्लान में थे। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? उन्नीस सौ चवालीस के बॉम्बे प्लान में थे। बॉम्बे को इकोनॉमिक कैपिटल के लिए एक प्लान बनाया गया था, उसमें मौजूद थे, ठीक है। In nineteen fifty-nine, Central Government of India undertook the governance in Kerala under the Constitution of India. वो कह रहा है कि भाई उन्नीस सौ उनसठ में Central Government of India undertook the governance of Kerala. आपको पता होना चाहिए कि कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट जब किसी राज्य सरकार की गवर, की गवर्नेंस को अपने कंट्रोल में ले लेती है तो इस ऐसे केस में कहते हैं राज्य का आपातकाल। क्या कहते हैं? राज्य का आपातकाल। एक क्वेश्चन और बनता है कि सबसे पहले राज्य में आपातकाल किस जगह पर लगाया गया था? In which state first state emergency जो है इंपोज्ड। कमेंट करो सबसे पहले किस राज्य में लगाया गया था।
तो राइट आंसर बनेगा तीन सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर चौबीस, leprosy is caused by the bacteria is called. कुष्ठ रोग एक जीवाणु नमक के कारण होता है। Mycobacterium leprae, Haemophilus pertussis, Mycobacterium tuberculosis, Neisseria gonorrhoeae. हाँ, फर्स्ट पंजाब है, बिल्कुल सही है, प्रश्न रूल लगा जहां लगाया गया था। लेप्रोसी is caused by, ये बैक्टीरिया से होता है, बैक्टीरिया कौन सा है बताइए, आंसर क्या बनेगा फटाफट। माइकोबैक्टीरियम लेप्रेरी। पर्ट्यूसिस की बीमारी इसे कहते हैं काली खांसी। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं काली खांसी। ये कौन सी बीमारी है? ये है टी बी, टी बी है ना। और ये बीमारी जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उनमें होती है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका टीका कौन सा है, तो टीका टी बी का है बी सी जी। इसी तरीके से काली खांसी का टीका होता है डी पी टी, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टेटनस, इन तीनों का एक ही टीका होता है। और लेप्रेरी को आम भाषा में कहते हैं कुष्ठ रोग। क्या कहते हैं? कुष्ठ रोग। So he was the Mughal emperor during the revolt of eighteen fifty seven. एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुगल सेना का सेनापति कौन था? क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? मुगल सेना का सेनापति। और ये जो सेनापति था ना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो मेरठ में जो बैरक जो छावनी थी उसका सेनापति था। इसका नाम था बख्त खां। क्या नाम था?
बख्त खां। याद रखेंगे मुगल सेना से मतलब यहाँ पे क्या है कि जिन्होंने विद्रोह किया था उसका सेनापति था, और इसने जाके मुगल बादशाह को देश का बादशाह बना मतलब घोषित कर दिया था। और इनका नाम क्या था? बहादुर शाह जफर सेकंड, बहादुर शाह जफर द्वितीय। ठीक, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि बहादुर शाह जफर को कैद करके कहां भेज दिया गया था? तो रंगून भेज दिया गया था। क्या भेज दिया गया था? रंगून भेज दिया गया था। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति को किस कवि ने अपनी आंखों से देखा? क्या पूछा है कि किस कवि ने, इतिहासकार ने या शायर ने अपनी आंखों से देखा था? कमेंट करो फटाफट, मैंने दो तीन बार बताया है, शायद आपको याद हो, याद तो होना ही चाहिए। बताइए किस कवि ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को लेकर एक किताब बहुत फेमस है, वो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, बी डी सावरकर ने लिखी है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि किस बड़े इतिहासकार ने यह कहा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ना तो प्रथम, ना तो स्वतंत्रता और ना ही कोई बड़ा संग्राम था। यह कहा था आर सी मजूमदार ने। और जिस कवि की बात कर रहे हैं उनका नाम है मिर्जा गालिब। क्या नाम है इनका? मिर्जा गालिब। तो मिर्जा गालिब ने ही अठारह सौ सत्तावन क्रांति को अपनी आंखों से देखा था। ठीक है भाई, आगे चलो। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, Phudong monastery is located in. वो कह रहा है कि जो फुडोंग मोनेस्ट्री है, मोनास्ट्री है, फुडोंग जो मठ है, वो कहां पर स्थित है? लद्दाख में है, बिहार में है, सिक्किम में है या फिर मध्य प्रदेश में है? तो दो तो हटा दो, बिहार भी हटा दो, मध्य प्रदेश भी हटा दो, यहां पे कोई बड़ी मेजर मोनेस्ट्री नहीं है। क्या आंसर बनेगा भाई? सिक्किम बता रहे हैं बच्चे, Sikkim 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 is the right answer, बिल्कुल सही है। ये है फुडोंग मोनास्ट्री जो कि सिक्किम में है। अब सिक्किम से क्या क्या क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, कमेंट करो फटाफट। तो दोस्तों सिक्किम से आपसे क्वेश्चन बनता है कि एक तो सिक्किम में जो है वो एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिसका नाम है रेड पांडा फेस्टिवल। क्या नाम है इसका? Red panda festival. ठीक है, ये क्वेश्चन बनता है। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि सिक्किम जो है, पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा राज्य है जो सिक्किम को टच करता है। केवल एक ही राज्य है जो सिक्किम को टच करता है, सिक्किम को छूने वाला राज्य, तो इसको याद रखेंगे पश्चिम बंगाल। कौन सा राज्य है? वेस्ट बंगाल। केवल वेस्ट बंगाल ही इसे टच करता है, बाकी कोई टच नहीं करते। ठीक है, अच्छा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है सिक्किम को लेके कि सिक्किम में दो दर्रे हैं, एक का नाम है जलेपला जिलेपला और दूसरे का नाम है नाथुला, नाथुला और जिलेपला। तो इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि चाइना के साथ कनेक्ट करने वाला कौन सा है, तो वो आंसर बनेगा नाथुला दर्रा। ठीक है, नाथुला दर्रा। तीसरी महत्वपूर्ण चीज कि सिक्किम राज्य का निर्माण हुआ था, इस राज्य का निर्माण कब हुआ है, तो याद रखेंगे ये राज्य बाद में बना था, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में बना था रेफरेंडम के द्वारा। किसके द्वारा? रेफरेंडम के द्वारा। सिक्किम पहला ऑर्गेनिक स्टेट है, क्या है? फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट, ठीक है, पहला जो है वो ऑर्गेनिक स्टेट माना जाता है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है भाई मेरे, चलो आगे चले। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, which of the following state leads in the sunflower cultivation? निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य सूरजमुखी की खेती में सबसे आगे है, खेती में आगे आता है, बताइए जरा। सूरजमुखी की खेती में अग्रणी है। पुतिन कौन है? पुतिन आशीष है। Karnataka is right answer. ठीक है, कर्नाटक के बारे में कल भी मैंने आपको बहुत सारे बताए, बहुत सारी चीजें बताई थी। इसरो का हेडक्वार्टर है कर्नाटक में, के जी एफ की खान कर्नाटक में है, सोना सबसे ज्यादा है ना, सोने की खान है के जी एफ। इसके अलावा कर्नाटक में श्रवणबेलगोला है, कर्नाटक में मंदिर पूछे जा सकते हैं आपसे, तो जरा बताइए कि कर्नाटक में कौन कौन से मंदिर आपको याद आते हैं। कोई मंदिर आपको याद आ रहा है कर्नाटक का? कमेंट करिए कर्नाटक का कोई भी मंदिर, टेम्पल। हम्पी बिल्कुल सही है। तो मंदिर बताइए, मैंने एक दो बार बताए हैं मंदिर।
पहला मंदिर विट्ठल स्वामी का मंदिर, विट्ठल स्वामी का मंदिर, ठीक है। एक बता दिया मैंने, बिट्टा, इधर पहले टी आएगा फिर ठा आएगा, सॉरी, विट्ठल स्वामी का मंदिर। दूसरा मुर्देश्वर का मंदिर, शंकर भगवान का मंदिर है, बहुत ऊंची मूर्ति है मुर्देश्वर मंदिर, शिव जी के भगवान, शिव जी का मंदिर है ये। तीसरा विरूपाक्ष का मंदिर, विरूपाक्ष स्वामी का मंदिर, विरूपाक्ष स्वामी मंदिर। याद आ रहा है कुछ? बताया था कि नहीं बताया था? गोमतेश्वर की मूर्ति भी है इसमें, श्रवणबेलगोला में Gommateshwara. Monitombi Singh was a player, कौन से प्लेयर है मुनितोम मुनितोम्बी सिंह? ठीक है भाई, तो ये है football player. Chambal is a tributary of which of the following river? बता चुका हूं मैं आपको, Banas, Barach, Chambal, Yamuna, Ganga. Yamuna is the right answer. ठीक है, आगे चलें। This is a interpreted high level general purpose programming language. Interpreted high level general purpose programming language. Spider, cookie, Python, penguin. यार थोड़ा दिमाग लगा लोगे ना, पांच परसेंट तब भी तुम्हारा आंसर सही हो जाएगा। इन चारों में केवल एक ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, बाकी कोई है ही नहीं। स्पाइडर भी कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, कुकी भी नहीं है, पेंगुइन भी नहीं है, केवल पाइथन है। और इसको हिंदी में, इंग्लिश में भी पाइथन ही कहते हैं, हिंदी में भी क्या कहते हैं, पाइथन ही कहते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा वाला। क्वेश्चन नंबर इकतीस, in which of the following In which of the following year did the Indian National Congress makes the demand for Constituent Assembly? निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की? संविधान सभा की मांग की। तो भाई मेरे पहला क्वेश्चन, इंडियन नेशनल कांग्रेस में जितने भी सेशंस हुए हैं उन सभी को याद रखना है। स्थापना अठारह सौ पचासी में, सबसे पहले मुस्लिम जो प्रेसिडेंट बने बदरुद्दीन तैयब जी, सबसे पहले जो यूरोपियन अध्यक्ष बने जॉर्ज यूल, सबसे पहली बार वंदे मातरम गाया गया अठारह सौ छियानवे, सबसे पहली बार गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया उन्नीस सौ एक, सबसे पहली बार तिरंगा जो है जनगण मन गाया गया उन्नीस सौ ग्यारह, सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ सात जिसमें गरम दल और नरम दल दोनों टूट गए, जिसे हम कांग्रेस का क्या कहते हैं विभाजन भी कहते हैं। फिर उन्नीस सौ सोलह लखनऊ समझौता, दोनों एक साथ में आ गए और मुस्लिम लीग भी साथ में आई। तो है ना, सबसे पहली बार गांधी जी ने जैसे प्रेसाइड किया वो उन्नीस सौ चौबीस बेलगांव का अधिवेशन, सबसे पहली बार जिसमें जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया उन्नीस सौ इकतीस, पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष एनी बेसेंट उन्नीस सौ सत्रह, सबसे पहली बार पहली भारतीय महिला तो सरोजिनी नायडू उन्नीस सौ पच्चीस। तो ऐसे बहुत सारे पूछे जाते हैं आपसे, याद रखेंगे। उन्नीस सौ चौंतीस का जो कॉन्स्टिट्यूएंट जो जो सम्मेलन था कांग्रेस का, उसी में संविधान सभा की मांग रखी गई कि एक संविधान सभा बनाई जाएगी और वो संविधान का निर्माण करेगी। In which of the following years P M Kisan was formally launched? किन वर्षों में पीएम किसान की औपचारिक शुरुआत की गई? दो हज़ार चौदह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस। दो हज़ार उन्नीस सुभाष चंद्र बोस ने किया था, nineteen thirty eight, nineteen thirty nine. Kalbelia folk song and dance form as expression, क्या कह रहा है? कालबेलिया जो फोक सॉन्ग है और डांस फॉर्म है are an expression of the Kalbelia community traditional way of life. It is associated with which of the following state? Kalbelia लोकगीत और नृत्य रूप कालबेलिया समुदाय के पारंपरिक जीवन के तरीके की अभिव्यक्ति है। यह निम्नलिखित राज्यों में से किससे जुड़ा हुआ है? राजस्थान, हरियाणा, महाराष्ट्र या फिर पंजाब। राजस्थान, हरियाणा, महाराष्ट्र या फिर पंजाब। हाँ भैया पंकज पाल जी, हमारी क्लास में पुतिन भी पढ़ता है। अभी कल डोनाल्ड ट्रंप पढ़ रहे थे, उसके पहले जो है कभी कभी मिस यूनिवर्स भी आ जाती है पढ़ने।
Rajasthan is the right answer. ठीक है भाई, तो ये आज की क्लास के टोटल क्वेश्चंस थे, याद रखेंगे ये पूरे के पूरे बत्तीस तैंतीस क्वेश्चन थे। अगर आपका इसमें पच्चीस क्वेश्चन सही है तब तो तुम चल रहे हो टॉप पे, बीस क्वेश्चन सही है तो एवरेज, पंद्रह क्वेश्चन सही है नीड टू इंप्रूव, केवल दस ही क्वेश्चन सही है तो भैया तुम्हें बहुत पढ़ना है अभी, समझ गए। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर ज्वाइन हो जाइए, आपको इसकी पी डी एफ मिल जाएगी। प्लस क्लास के क्या फायदे होते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस होता है, स्ट्रक्चर्ड कोर्स होता है, लाइव क्लासेस होती हैं, वीकली टेस्ट होते हैं। देखो अगर आपको सब कुछ डिटेल में पढ़ना है तब तो आपको प्लस ही लेना पड़ेगा, समझ गए। डिटेल में पढ़ने के लिए आपको प्लस ही जाना पड़ेगा। एम सी क्यू है, रिवीजन करना है तो फ्री क्लासेस में आपका काम चल जाएगा। बैच जो स्टार्ट हुए सोलह मार्च से, तो यूनिकॉर्न बैच है और एक और बैच है जिसका नाम है सफलता बैच, ये दोनों सोलह मार्च से स्टार्ट होने हैं जिनमें आप एनरोल कर सकते हो। एक गवर्नमेंट BANK का जो है स्कॉलरशिप टेस्ट भी स्टार्ट होने वाला है जो कि छब्बीस मार्च को है। तो आप ये जो क्यू आर कोड है इसे स्कैन कर लो और आप अपने आप एनरोल कर लोगे। तो आप सिर्फ और सिर्फ इस क्यू आर कोड को स्कैन कर लीजिए, है ना। तो मैं क्या कर देता हूँ, जूम ही कर देता हूँ, देख लीजिए ये क्यू आर कोड, ये लीजिए। तो आप इसे स्कैन करोगे तो अपने आप ही हो गया भाई। ये लो, मेरा लैपटॉप ही बंद हो गया, गजब है यार ये तो। बुलडोजर बाबा से पढ़ोगे कल से तुम। चलो आगे चलें। मार्च की क्या ऑफर है, BANK एग्जाम पे आपको तीन मंथ एक्स्ट्रा मिलेंगे और एस एस सी एग्जाम पे भी आपको तीन मंथ एक्स्ट्रा मिलेंगे। ये ऑफर चल रहे हैं अभी। टेस्ट सीरीज भी आप एस एस सी एस्पिरेंट कर सकते हैं। ये देखिए प्लस की ये ये टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है। कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर जो है उसकी टेस्ट सीरीज अच्छी नहीं है, तो आप ये देखो full M T S test series यहाँ पर है। ये सी जी एल की टेस्ट सीरीज है, हर फ्राइडे को होती है। राजस्व लेखपाल की टेस्ट सीरीज है, हर एक टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर मिल जाएगी।
आइकॉनिक में क्या होता है, आपको प्रायोरिटी मिलती है डाउट सॉल्विंग में और प्रायोरिटी मिलती है लाइव क्लासेस में। Ask a doubt feature क्या है, अगर आप मान लीजिए क्लास नहीं चल रही तो फोटो खींच के आप उसका सोल्यूशन ले सकते हैं, ठीक है। रेज हैंड फीचर क्या है, लाइव क्लास के दौरान आप अपना हाथ उठा के एजुकेटर से बात करके अपनी क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं। एक मेगा कॉम्बैक्ट होने वाला है तेरह मार्च को, इसमें पार्टिसिपेट करके बहुत ही अमेजिंग गिफ्ट प्राइज जीत सकते हैं। आप मेरा कोड यूज करके किसी भी सब्सक्रिप्शन पर, किसी भी कैटेगरी के सब्सक्रिप्शन पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, चाहे वो प्लस हो या फिर आइकॉनिक हो। अगर आपको लगता है कि कोई भी कंटेंट इनअप्रोप्रिएट है तो आप उसे रिपोर्ट करके पैसे भी जीत सकते हैं। आज के लिए इतना सफिशिएंट है। कल सुबह आपकी क्लास अपने टाइम पे होगी, आज नहीं हो पाई थी लेकिन कल अपने ही टाइम पे क्लास होगी सुबह ग्यारह बजे इलेवन ए एम पर, ठीक है भाई। चलो तो गुड नाइट सभी को, बाय बाय सभी को, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, चिल करें। कल मिलेंगे सुबह।